हेलो नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, मैं प्रशांत शुक्ला आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल रूट पे हार्दिक स्वागत करता हूं। कैसे हो मित्रों, आई होप आप बहुत मस्त होंगे, अपने पढ़ाई में अच्छे तरीके से व्यस्त होंगे। तो आज क्लास अपने होने वाली है ratio के एक शानदार कॉन्सेप्ट पे, जिससे डिफरेंट डिफरेंट एग्जामों में इससे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इस कॉन्सेप्ट पे एग्जामिनर क्वेश्चन बनाता ही है। वो एसएससी का कोई भी एग्जाम हो, जीडी हो, सीजीएल हो, सीएचएसएल हो, एमटीएस हो, सीपीओ या कोई भी स्टेट एग्जाम हो, सब में से इस टाइप से क्वेश्चन आते हैं। तो आज के हम क्वेश्चन से आपको कॉन्सेप्ट सिखाएंगे ratio का एक शानदार कॉन्सेप्ट। तो बिना देरी किए हुए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को पहले क्वेश्चन से ही, उसी में जानेंगे अपने वो सारे कॉन्सेप्ट। तो आपके सामने आता है पहला क्वेश्चन, और पहला क्वेश्चन आप पढ़ें और सबसे पहले कॉन्सेप्ट जान लें, फिर उसके बाद इसके बाद वाले क्वेश्चन आपको करना है, आपको ट्राई करना है, और फिर आपके सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे और आपके अंदर एक अलग लेवल का कॉन्फिडेंस आ जाएगा। अंकुर और अंकित के वेतन का अनुपात तीन ratio दो है। यदि प्रत्येक के वेतन में पच्चीस सौ की कमी कर दी जाए तो नया अनुपात आठ ratio पांच हो जाता है। यानी अंकुर है और अंकित है, कौन है मेरे भाई? एक अंकुर है और एक अंकित। अंकुर और अंकित के वेतन का अनुपात कितना है? तीन ratio दो का है, तीन ratio दो का है। यानी ये अगर तीन एक्स यूनिट कमाता है तो ये दो एक्स यूनिट कमाता है। क्लियर हो गई ये चीजें, क्योंकि ratio में आप समान चीज से मल्टीप्लाई कराओगे कोई फर्क नहीं पड़ता है। अब आपसे कह रहा है जो चीजें जैसे लिखी हुई है पहले मैथ के फॉर्म में उसको लिखते हैं। ये तीन एक्स कमाता था, इसने अपने वेतन में पच्चीस सौ की कमी कर दी, कमी कर दी तो मैंने कहा तीन एक्स कमाता था, पच्चीस सौ की कमी हो गई। अंकित जो है ये दो एक्स कमाता था, इसने भी पच्चीस सौ की कमी कर दी। तो अब जो दोनों का अनुपात आ गया वो कितना आ गया? आठ बटे पांच का आ गया। ये होता है मैथ लिखने का तरीका, यानी आपने मैथ की लैंग्वेज पढ़ी, उसको आपने इस फॉर्म में लिख दिया, पूरा क्वेश्चन समेट के यहां पे आ गया। अब बस आप सॉल्व करो इसको, वैल्यू निकालो और अपना आंसर निकालो। पांच तिया पंद्रह, आठ दूनी सोलह, पंद्रह और सोलह का डिफरेंस निकालेंगे, एक्स आ जाएगा। तो यहां से हो जाएगा पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस, पच्चीस अट्ठे दो सौ, यानी कि दो सौ में से एक सौ पच्चीस जाएगा, बचेगा पचहत्तर सौ। तो x बराबर कितना आ गया अपना? पचहत्तर सौ आ गया मेरे भाई। बोलो क्लियर है ये चीज? इसका गुणा इसके साथ कराया, इसका गुणा इसके साथ कराया, x की वैल्यू आ गई पचहत्तर सौ। आपसे कह रहे हैं उनके वेतन का योग बताओ। वेतन का योग आप देखोगे तीन और दो कितना है? पांच एक्स। एक्स बराबर पचहत्तर सौ, तो पांच एक्स बराबर निकालेंगे तो पांच गुणे पचहत्तर सौ कर देंगे, और पांच गुणे पचहत्तर सौ मेरे भाई जैसे ही करोगे पचम पच्चीस, सात पना पैंतीस, दो सैंतीस, यानी सैंतीस हजार पांच सौ इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। यानी कि दोनों के वेतन का योग कितना आ जाएगा? सैंतीस हजार पांच सौ।
ये तो हो गया अपना बिना दिमाग लगाए हुए, बस जैसा बोला है वैसा ही करते जाओ, आंसर तक पहुंच जाओगे। अब जानते इसमें से थोड़ा सा एक स्टेप आगे का कॉन्सेप्ट क्या कहता है। जैसे मैंने कहा दो बंदे हैं, दो बंदे अपना कुछ कुछ कमा रहे हैं, ये दस हजार कमाता है और ये बीस हजार कमाता है, ये दस हजार बंदा कमाता है, ये बीस हजार बंदा कमाता है, दोनों की आय का डिफरेंस कितना है? बोलोगे दस हजार का है। बोलो कितना? दस हजार। यहां से एक चीज मैं आपको रिलेट करके सिखाना चाहता हूं, दोनों के बीच का डिफरेंस कितना है? दस हजार। फिर एक बंदे ने अपने वेतन में चार हजार की कमी कर दी, दूसरे बंदे ने भी अपने वेतन में चार हजार की कमी कर दी। दस हजार जो कमाता था वो चार हजार कम कमाएगा, यानी कि छह हजार कमा पा रहा है। अब जो बीस हजार कमाता था वो चार हजार कम कर दिया, यानी कि सोलह हजार कमा पा रहा है। आज भी देखो इनके बीच का डिफरेंस कितना है, ये छह हजार कमा रहा है, ये सोलह हजार कमा रहा है, यानी बीच का डिफरेंस कितना है उनका? दस हजार का है। कहने का मेरा मेन मतलब ये है कि अगर दो ratio आपके पास हैं, उन दो ratio में से आप समान चीज घटा रहे हो या समान चीज बढ़ा रहे हो, तो जो नया ratio आएगा उनका भी डिफरेंस कैसा होगा? सेम होगा। आओ अब इस चीज को यहां पे अप्लाई करते हैं और जानते हैं अपने क्वेश्चन का आंसर। सबसे पहले इन दोनों का अनुपात कितना था? तीन ratio दो बोलोगे, यही था ना। इसमें से भी मैंने 2500 की कमी कर दी, इसमें से भी 2500 की कमी कर दी, तो नया अनुपात कितना हो गया? आठ ratio पांच का हो। बोलोगे बिल्कुल सही, यही हो जाएगा। मैंने अभी जस्ट आपको सिखाया है कि इन दोनों ने अपने में समान कमी की, यानी इन दोनों का जो डिफरेंस आएगा वो कैसा आएगा? सेम आना चाहिए। ये एक का डिफरेंस है, ये तीन का डिफरेंस है, यानी इनका डिफरेंस को सेम करने के लिए यहाँ पे आपको तीन का गुणा कराना पड़ेगा। और जैसे ही आप तीन का गुणा करा दोगे तो आपका अब नया अनुपात कितना बन जाएगा? देखो तीन का गुणा तीन के साथ कराएंगे कितना आ जाएगा? नौ आ जाएगा। और तीन का गुणा दो के साथ कराएंगे कितना आ जाएगा? छह आ जाएगा। यानी अब अगर हम नया अनुपात यहाँ पे लिख दें तो कितना आ जाएगा? नौ ratio का छह आ जाएगा। अब देखो यहां भी अंतर तीन का, यहां भी अंतर तीन का, कोई दिक्कत परेशानी नहीं। अब देखो छह से ये पांच आ गया, यानी कितने यूनिट की कमी करी? तो एक यूनिट की कमी कर दी। कितने यूनिट कमी कर दी? एक यूनिट की कमी कर दी। तो एक यूनिट वैल्यू कितने के बराबर है? पच्चीस सौ के बराबर है। एक यूनिट वैल्यू पच्चीस सौ के बराबर है, तो आपसे कह रहा है उनके वेतन का योग, उनके वेतन का योग कितना है? नौ और छह यानी कि पंद्रह यूनिट, पंद्रह गुणा पच्चीस करेंगे कितना आ जाएगा? तो पंद्रह गुणा पच्चीस करेंगे अपने पास आंसर कितना आ जाएगा? सैंतीस हजार पांच सौ। तरीके बदलने से आंसर बिल्कुल नहीं बदलेंगे, तो ये आपको ध्यान रखना है कि अगर ratio में समान बढ़त हो समान घटत हो तो उनके ratio का डिफरेंस अपना बराबर होना चाहिए, ratio का डिफरेंस सेम होना चाहिए। अब जानेंगे इसका तीसरा मेथड, बहुत शानदार तरीका है, वो भी आपको जानना है। देखो।
बहुत शानदार तरीका आगे जानते हैं। इस मेथड का नाम सबसे पहले जान लेते हैं क्या रहने वाला है, तो क्रॉस प्रोडक्ट मेथड। कौन सा मेथड है? तो क्रॉस प्रोडक्ट मेथड। आज मैं इसको आपको सिखा दूंगी। ये कॉन्सेप्ट कहाँ पे लगता है, यानी कि क्रॉस प्रोडक्ट कहाँ पे लगता है, तो इस चीज को आप सबसे पहले समझना। आपके पास किसी भी दो नंबर के ratio होने चाहिए, उन दो नंबर के ratio में से आप दोनों में कुछ ऑपरेशन करते हैं, यानी किसी में कुछ बढ़ाते हैं या किसी में कुछ घटाते हैं, या दोनों में कुछ ना कुछ बढ़ाते हैं या दोनों में कुछ ना कुछ कमी करते हैं। तो ये जो बढ़ाने और घटाने के बाद दोनों नंबर के बाद जो एक नया ratio प्राप्त होगा वो आपको पता होता है। यहां पे हम लगाएंगे इस तरीके के क्वेश्चन में क्रॉस प्रोडक्ट मेथड। बेहद जानदार कॉन्सेप्ट होता है ये, प्रॉफिट लॉस परसेंटेज और इसके क्वेश्चन सॉल्व करने में बहुत हेल्पफुल रहता है। तो आज जान पाएंगे इसको। इस तो ये कितने अनुपात में है? तीन ratio दो के अनुपात में। इसने अपने वेतन में पच्चीस सौ की कमी करी है और इस बंदे ने भी अपने वेतन में पच्चीस सौ की कमी कर दी है। बोलो ठीक है, कमी करी है तो आप माइनस और माइनस कर सकते हो, लेकिन दोनों जब सेम में है तो इसको लगाने की भी जरूरत नहीं है, क्योंकि माइनस से माइनस अपना कैंसिल हो जाएगा। फिर नया अनुपात कितना बन गया बोलोगे? आठ ratio का पांच बन गया। आठ ratio का पांच बन गया मेरे भाई। अब इसको सॉल्व करेंगे कैसे? तीन को पकड़ेंगे इसके क्रॉस में, यानी कि पांच का गुणा करा देंगे, तीन गुणे पांच पंद्रह यूनिट आ जाएगा। तो लिख लो आप पंद्रह यूनिट माइनस आठ को पकड़ेंगे इसके साथ गुणा करा देंगे, लिख देंगे सोलह यूनिट। इधर से इधर जाते हैं तो प्लस में रहता है, इधर से इधर जाएंगे तो माइनस में होता है, इस चीज को आप ध्यान देना। तो सोलह यूनिट, पंद्रह यूनिट माइनस सोलह यूनिट करेंगे तो अपने पास क्या आ जाएगा? एक यूनिट बचेगा। एक यूनिट की वैल्यू किसके बराबर होगी वो चीज अब आगे आपको सिखाते हैं। आठ को पकड़ो, आठ का गुणा पच्चीस सौ के साथ करा दो, कितना आ जाएगा? पच्चीस अट्ठे दो सौ, यानी कि बीस हजार। फिर इस पच्चीस सौ को पकड़ो, पांच के साथ गुणा करा दो, पच्चीस पंचे कितना हो जाएगा? बारह हजार पांच सौ। तो जैसे ही आपने देखा बीस हजार, मैंने कहा इधर जाएंगे तो प्लस होगा, इधर जाएंगे तो माइनस हो जाएगा। बीस हजार में से बारह हजार पांच सौ घटाएंगे कितना आ जाएगा अपना? पचहत्तर सौ आ जाएगा। बोलो क्लियर है इतनी चीजें? पचहत्तर सौ आ गया, एक यूनिट की वैल्यू पचहत्तर सौ हो गई। तो वेतन का योग बताना है, वेतन का योग कितना है? तीन और दो यानी पांच यूनिट, पचहत्तर सौ गुणे पांच यूनिट करेंगे, आंसर कितना आ जाएगा? सैंतीस हजार पांच सौ। बताओ क्या आप क्रॉस प्रोडक्ट सीख पाए हो या नहीं सीख पाए हो? क्या आपको क्रॉस प्रोडक्ट समझ में आ गया बिल्कुल क्लियर? कहां पे क्रॉस प्रोडक्ट अप्लाई करना है चीज आपको क्लियर हो गई? आज के सारे कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गए होंगे। तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए रहता है, आप करो इसको, आप इसका आंसर बताओ। क्या लिखा हुआ है? तीन कक्षाओं में छात्रों की संख्या तीन ratio सात है।
यदि प्रत्येक कक्षा में छह छात्रों की वृद्धि हो जाए तो अनुपात ग्यारह ratio ग्यारह ratio छब्बीस हो जाता है। वृद्धि से पहले तीनों कक्षाओं में छात्रों की कुल संख्या क्या है, इस चीज को आपको बताना है मेरे भाई। तो देखो, सबसे पहले मैंने कहा वो कितने का डिफरेंस ले रहा है, नहीं कि छह छात्रों की वृद्धि कर रहा है, नहीं कि सब में छह और छह और छह की बढ़ोतरी हो रही, यानी कि उनके ratio का जो डिफरेंस होगा वो कल भी सेम था और आज भी सेम होना चाहिए। इतना काम आपको करना है। देखो तीन ratio सात ratio आठ कितना है, तीन ratio सात ratio आठ का है। इसमें से ग्यारह ratio ग्यारह ratio छत्तीस हो जाता है, छब्बीस, ग्यारह ratio ग्यारह ratio छब्बीस हो जाता है। किन्हीं भी दो ratio को आप देख लो और उसका मल्टीप्लाई करा सकते हो और उसका आंसर भी निकाल सकते हो। यहां कितने का अंतर है, बारह का, यहां कितने का अंतर है, चार का। तो बारह का अंतर यहाँ पे, चार का अंतर यहाँ पे, यानी कि यहाँ का अंतर को बराबर करने के लिए आपको तीन का गुणा कराना पड़ेगा। तीन का गुणा जैसे ही कराओगे, तीन का गुणा तीन के साथ कराओगे कितना आ जाएगा, नौ आ जाएगा। और तीन का गुणा सात के साथ कराओगे कितना आ जाएगा, इसको हम हटाते हैं, तीन का गुणा तीन के साथ कराओगे नौ आ जाएगा, और तीन का गुणा सात के साथ कराओगे इक्कीस आ जाएगा। फिर तीन का गुणा आपको आठ के साथ भी कराना पड़ेगा, क्योंकि ratio में जो चीजें होती हैं वो समान में होता है। तीन का गुणा आठ के साथ कराएंगे कितना आ जाएगा, चौबीस आ जाएगा। अब देखो क्या सबका डिफरेंस सेम है, यहां यहां का डिफरेंस देखोगे बारह इन दोनों का, यहां यहां का डिफरेंस देखोगे तीन, और यहां और यहां का डिफरेंस देखोगे तीन। यानी कि जब हमने सब में छह छह बढ़ा दिया तो उनका ratio भी बराबर हो गया। तो आप कहोगे हम नौ से ग्यारह की ओर शिफ्ट हो गए। नौ से ग्यारह की ओर शिफ्ट करने में हमने कितने यूनिट की बढ़ोतरी कर दी, दो यूनिट की। यानी जैसे ही हमने दो यूनिट की बढ़ोतरी करी, उन्होंने कहा दो यूनिट नहीं, हमने तो छह बढ़ाया है। दो यूनिट बराबर छह है तो एक यूनिट बराबर कितना आ जाएगा, तीन आ जाएगा। आपसे क्या पूछा है बताओ, वृद्धि से पहले तीनों कक्षाओं में छात्रों की कुल संख्या, छात्रों की कुल संख्या निकालना है। नौ इक्कीस और चौबीस को जोड़ेंगे, इक्कीस नौ तीस, तीस चौबीस चौवन, चौवन गुणे तीन करेंगे कितना आ जाएगा, चौवन गुणे तीन, सही है, तीस तीस बीस पचास और चार चौवन, चौवन गुणे तीन करेंगे और अपना आंसर आ जाएगा भाई। चार तिया बारह, पाँच तिया पंद्रह, एक सोलह, एक सौ बासठ क्यों आ रहा भाई? देखो दो यूनिट दो यूनिट दो यूनिट सब में बढ़ रहा है, दो यूनिट बराबर छह हो गया, तीन का गुणा कराया, वृद्धि से पहले तीनों कक्षाओं के छात्रों की कुल संख्या बताना है, इक्कीस नौ तीस, तीस बीस पचास, पचास चार चौवन, चौवन गुणे तीन करेंगे तो एक सौ बासठ ही तो आएगा। दिक्कत क्या है फिर, क्या परेशानी है?
चलो सबसे पहले क्रॉस प्रोडक्ट से इसको वेरीफाई कर लेते हैं, फिर इसके ऑप्शन को मैच कराते हैं। तीन ratio सात में है, किसमें हो गए? ग्यारह ratio तेईस में कब हो गए? जब हमने इसमें भी छह की बढ़ोतरी कर दी और इसमें भी छह की बढ़ोतरी कर दी, बोलो। ठीक है, किन्हीं भी दो ratio को लेकर के हम सॉल्व करेंगे। तो तेईस का गुणा तीन के साथ कराएंगे कितना आ जाएगा? उनहत्तर आ जाएगा। ग्यारह का गुणा सात के साथ कराएंगे कितना आएगा? सतहत्तर। तो सतहत्तर माइनस उनहत्तर यूनिट ये किसके बराबर आ जाएगा? आप बोलोगे ग्यारह छः का छाछठ और तेईस छः का कितना हो जाएगा? एक सौ अड़तीस, यानी कि दो बारह, बारह और छः बहत्तर, बहत्तर आ जाएगा। यहां से कितना बचेगा? आठ यूनिट, सत्रह में से नौ जाएगा, आठ यूनिट, आठ यूनिट बराबर बहत्तर आ जाएगा। तो एक यूनिट किसके बराबर आ जाएगा? बोलोगे एक यूनिट की वैल्यू नौ के बराबर आ जाएगी। एक यूनिट की वैल्यू नौ के बराबर आ गई तो आपसे कह रहा है आप बताओ वृद्धि से पहले तीनों कक्षाओं की छात्रों के संख्या में कुल कितनी संख्या थी? तो तीन सात और आठ, सात तीन दस और आठ अट्ठारह, अट्ठारह गुणे नौ करेंगे तो एक सौ चवालीस करेक्ट आंसर आ जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर डी में था। बोलो क्लियर हो गया ये चीज? अब अपन को देखना है यहां से वो चीज का आंसर क्यों नहीं आ रहा है, इस चीज को देखना है बस। तो मैंने कहा इन दोनों का सबसे पहले ratio क्या था? तीन का गुणा कराया, तीन त्रिका नौ, सात त्रिक इक्कीस और आठ त्रिक चौबीस, सही है। छह छात्रों की वृद्धि करी मैंने, नौ से ग्यारह में आके मैंने दो यूनिट की वृद्धि करी। दो यूनिट बराबर कितने के हो गया? तो दो यूनिट बराबर हो गया अपना छह के, तो एक यूनिट बराबर किसके हो गया? तीन के हो गया। तो तीन के बराबर हो गया तो तीन का गुणा कराएंगे किसके साथ अपना? इक्कीस नौ तीस, तीस बीस पचास, चार एक पाँच और पैंतालीस, पैंतालीस और नौ चौवन होता है। चौवन गुणे तीन कराएंगे तो अपना आंसर क्यों नहीं आ रहा भाई इससे? अपना आंसर इससे क्यों नहीं आ रहा है, इस चीज को बता सकते हो क्या कोई? चलो आप क्रॉस प्रोडक्ट लगा के इसका देख सकते हो, छोड़ते हैं इसको। क्रॉस प्रोडक्ट से अपना आंसर आ रहा है वन फोर फोर और इसका करेक्ट आंसर भी वन फोर फोर के कुछ कैलकुलेशन में मिस्टेक हो रही है, मुझे तो कुछ ऐसा लग रहा है, बाकी आप लोग को जैसा लगे आप बता सकते हो कमेंट बॉक्स में। आगे बढ़ते हैं, आगे वाला क्वेश्चन देखते हैं, इस पे अपना समय नहीं बर्बाद करते हैं। दो संख्याएं पांच ratio सात के अनुपात में, प्रत्येक संख्या में छह जोड़ दिया जाए तो अनुपात अपना तीन ratio चार हो जाता है। संख्याएं बताओ क्या है? सीजीएल 2022 का एक बेहतरीन क्वेश्चन, बहुत आसान क्वेश्चन, सॉल्व करेंगे। क्या है? पांच ratio सात में है।
प्रत्येक संख्या में हमने छह और छह जोड़ दिया, इसमें भी छह जोड़ दिया, इसमें भी छह जोड़ दिया, तो अपना नया अनुपात कितना हो गया, तीन ratio का चार हो गया। तीन ratio का चार हो गया, यानी पांच को बीस, इसका गुणा इसके साथ कराएंगे और इसका गुणा इसके साथ कराएंगे, दोनों का अंतर। सात त्रिक इक्कीस यूनिट माइनस बीस यूनिट, या आप ऐसे लिख सकते हो, सबसे पहले मैंने कहा आप इधर का लिखोगे तो बीस यूनिट माइनस सात त्रिक इक्कीस यूनिट, ये किसके बराबर आएगा अपना, इधर कराएंगे छह त्रिक अठारह और छह चौको चौबीस, अठारह माइनस चौबीस करेंगे तो माइनस का छह यूनिट आ जाए, छह आ जाएगा, माइनस का एक बराबर माइनस का छह है, यानी एक यूनिट बराबर कितना आ जाएगा, प्लस का छह, माइनस से माइनस कैंसिल, एक यूनिट बराबर छह आ गया। तो आपसे क्या बोला है, संख्याएं बताओ क्या है, छह आ गया, छह यानी पहली संख्या अपनी पांच यूनिट है तो पांच गुणे छह यानी कि तीस, दूसरी संख्या अपना सात यूनिट है यानी सात गुणे छह यानी कि बयालीस, तो कितना आ जाएगा तीस और बयालीस आ जाएगा इसका करेक्ट आंसर। बोलो कोई दिक्कत परेशानी है या नहीं है। अब आप बोलोगे यहां पे भी डिफरेंस अपना सेम का है, यानी कि दोनों में ही हम छह और छह जोड़ रहे हैं, तो हम कहेंगे हाँ सही कह रहे हो कि आप छह और छह जोड़ रहे हो, तो लिख लिया मेरे भाई पांच ratio सात, कोई दिक्कत नहीं है। फिर मैंने लिख लिया है तीन ratio चार, बोलोगे कोई परेशानी नहीं है। डिफरेंस यहाँ पे दो का है, यहाँ पे डिफरेंस एक का है, यानी डिफरेंस को बराबर करना पड़ेगा और डिफरेंस को बराबर करने के लिए यहाँ पे दो का गुणा कराना पड़ेगा। जैसे ही अपन इसमें से दो का गुणा कराया तो दो का गुणा कराते ही अपना नया ratio क्या बन जाएगा, छह ratio आठ, तीन गुणे दो छह, चार गुणे दो आठ। कितने की बढ़ोतरी हो गई, यानी सात से आठ आ गए, यानी कि एक यूनिट बढ़ गया। एक यूनिट किसके बराबर है, तो बोलोगे एक यूनिट अपना छह के बराबर है, तो अपनी संख्याएं बतानी है, तो एक यूनिट बराबर छह है, तो प्रारंभिक संख्या छह गुणे पांच तीस यूनिट, सात गुणे छह बराबर बयालीस यूनिट। तो आप ऐसे भी कर सकते हो, आप इस तरीके से भी करते हो, और आप जैसे मैथ को पढ़कर मैथ लिखना होता है वैसे भी कर सकते हो, कोई दिक्कत परेशानी नहीं। अगला क्वेश्चन देखो, आप इसको करके बताओ। रिदा और रिया का वेतन तीन ratio पांच के अनुपात में है, तो प्रत्येक के वेतन में पांच हजार की वृद्धि की जाती है, तो नया अनुपात इतना हो जाता है, रिया का वेतन बताओ क्या होगा। तो आप इसको बताओ इसका आंसर क्या आएगा, आप कमेंट बॉक्स में छाप दो, या आपने जो कॉन्सेप्ट सीखा है उसको अप्लाई कर पा रहे हो या आप नहीं अप्लाई कर पा रहे हो, इस चीज को आप इस क्वेश्चन से देखो, पहचानो और करो। आगे बढ़ते हैं हम। आगे क्वेश्चन लिखा हुआ है, ये दो संख्याएं अपनी नौ ratio सोलह के अनुपात में है, ये दोनों संख्याओं में चालीस की वृद्धि कर दी जाए तो उनका अनुपात दो ratio तीन हो जाता है। सीएचएसएल 2023 का पूछा हुआ एक क्वेश्चन आपके सामने है, आप देख सकते हैं और इसका आंसर भी बता सकते हैं।
नौ ratio सोलह के अनुपात में है। मेरा मेन उद्देश्य है आपको क्रॉस प्रोडक्ट सिखाऊं, बाकी दो चीजें आप बहुत आसानी से सीख गए होंगे। नौ ratio सोलह, दोनों में अपन चालीस चालीस की वृद्धि कर दिया, इसमें भी चालीस की वृद्धि कर दी, इसमें भी चालीस की वृद्धि कर दी, तो अनुपात कितना हो गया, दो ratio तीन का हो गया। चलो अब सॉल्व करते हैं इसको और जल्दी से। कैसे, नौ त्रिक सत्ताईस यूनिट आ गया, सत्ताईस यूनिट माइनस सोलह दुना बत्तीस यूनिट, तो माइनस बत्तीस यूनिट, यानी कि टोटल कितना आ जाएगा पांच यूनिट। अब ये पांच यूनिट अपन किसके बराबर होगा, तो बोलोगे चालीस का दो के साथ गुणा अस्सी माइनस चालीस का गुणा तीन के साथ एक सौ बीस, अस्सी में से एक सौ बीस जाएगा, कितना बचेगा चालीस। तो पांच का से कट जाएगा आठ बार में, एक यूनिट की वैल्यू आठ आ गई। दोनों संख्याओं का अंतर बोला है, अंतर कितना है नौ सोलह का सात का, सात गुणे आठ करेंगे छप्पन, ऑप्शन डी में था। देखो इधर मैंने कहा जो इधर चलती है वैल्यू वो पॉजिटिव रहती है, जो इधर वैल्यू जाती है वो निगेटिव रहती है, इस चीज को ध्यान देना। फिर वहां से सॉल्व कर लिए, ये माइनस में अगर ये माइनस में आएगा तो इधर भी माइनस में आएगा, आप माइनस को कंसिडर ना भी करो तब भी करेक्ट आंसर आएगा, कोई दिक्कत परेशानी नहीं होगी। आगे चलते हैं, आगे क्वेश्चन लिखा हुआ है एक अच्छा सा क्वेश्चन, लैंग्वेज। अब देखो, एक कॉलेज में लड़कों और लड़कियों की संख्या का अनुपात तीन ratio दो का है। यदि 40 लड़के कॉलेज छोड़ देते हैं और 40 लड़कियां कॉलेज में भर्ती हो जाती हैं तो उनका अनुपात दो ratio तीन हो जाएगा। कॉलेज में लड़कों की प्रारंभिक संख्या कितनी है? सबसे पहले आप मैथ में लिखना चाहोगे तो इसको कैसे लिखोगे, इधर बॉयज हैं और ये गर्ल है। लड़कों में क्या होता है, अनुपात तीन ratio दो का है, तो मैंने लिख लिया तीन ratio दो का, ठीक है। यानी कि ये अगर तीन एक्स में है तो ये दो एक्स में। ये तीन एक्स लड़कों में क्या ऑपरेशन हो रहा है बोलोगे, चालीस लड़के कॉलेज छोड़ दिए, पहले तीन एक्स यूनिट आते थे, अब चालीस कम आ रहे हैं, यानी चालीस ने छोड़ दिया। लड़कियों में क्या होता है, चालीस लड़कियां कॉलेज में भर्ती हो जाती हैं, यानी कि दो एक्स लड़कियां थी, चालीस ने और एडमिशन ले लिया तो दो एक्स प्लस चालीस। जब ये सारा ऑपरेशन हो चुका तो कहा इन दोनों का जो ratio है वो कितना है, दो ratio तीन का है। सॉल्व करेंगे, एक्स की वैल्यू निकालेंगे और प्रारंभिक संख्या निकाल देंगे मेरे भाई। अब देखो तीन का गुणा तीन के साथ कराएंगे नौ, दो का गुणा दो के साथ कराएंगे चार एक्स, तो नौ एक्स में से चार एक्स जाएगा, कितना बचेगा, आप बोलोगे पांच एक्स बच जाएगा। फिर तीन का गुणा चालीस के साथ एक सौ बीस, चालीस से गुणा दो के साथ अस्सी, अस्सी ये माइनस के एक सौ बीस आएगा, उधर जाएगा, यानी अस्सी एक सौ बीस कितना हो जाएगा अपना दो सौ। तो x की वैल्यू कितनी आ जाएगी, दो सौ बटे पांच, यानी कि चालीस आ गई। X की वैल्यू चालीस आ गई तो कॉलेज में लड़कों की प्रारंभिक संख्या कितनी है, तीन एक्स है, यानी चालीस गुणे तीन एक सौ बीस अपना करेक्ट आंसर होना तय है। बोलो कोई परेशानी कोई दिक्कत हो तो आप बताओ।
यहां तक किसी को कोई दिक्कत नहीं हुई होगी। अब देखना आगे क्रॉस प्रोडक्ट से इसको कैसे करते हैं। मैंने कहा लड़के हैं ये और ये लड़कियां हैं, तो लड़के और लड़कियों में अपना ratio पता है तीन ratio दो का है। फिर क्या कह रहा है, कह रहा है कि चालीस लड़कों ने छोड़ दिया, तो मैंने कहा माइनस चालीस हो गए, देखना। और यहां चालीस लड़कियां और आ गई तो कितना हो गया, प्लस का चालीस हो गया। कोई दिक्कत बताओ इसको लिखने में? बोलोगे बिल्कुल नहीं। अब जब इतना काम हो गया तो अनुपात कितना हो गया, दो ratio तीन का हो गया ना, अनुपात दो ratio तीन का हो गया। लगाएंगे क्रॉस प्रोडक्ट, बताएंगे आंसर। मैंने कहा तीन का गुणा तीन के साथ करोगे कितना आएगा नौ, दो का गुणा दो के साथ करोगे कितना आएगा चार, तो नौ इधर चलता है माइनस वाला चार, नौ माइनस चार यानी कि पांच यूनिट, लिख लो पांच यूनिट बराबर। इधर चलेंगे तो प्लस में आएगा चालीस दूना अस्सी हो गया। ये माइनस है और ये माइनस जो इधर चलते हैं वो माइनस, तो माइनस और माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। चालीस गुणे तीन कितना हो जाएगा, एक सौ बीस हो जाएगा। पांच यूनिट बराबर दो सौ, तो एक यूनिट बराबर कितना आ जाएगा, बोलोगे एक यूनिट बराबर आ जाएगा चालीस। एक यूनिट बराबर चालीस, लड़कों की संख्या तीन यूनिट, चालीस गुणे तीन एक सौ बीस। तरीके बदलने से अपने बिल्कुल आंसर नहीं बदलेंगे। अब आपको यहां पे एक चीज समझ में आ गई, यहां पे हम डिफरेंस वाला क्यों यूज नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि एक में तो बढ़ोतरी हो रही, एक में क्या हो रही है, घटत हो रही। एक में तो वृद्धि हो रही, दूसरे में क्या हो रही है, घटत हो रही। जब एक में बढ़ा दोगे दूसरे में घटा दोगे, तुमने सेम चीज दोनों के साथ की ही नहीं, तो उनका डिफरेंस भी कैसे सेम रहे। तो यहां पे वो चीज नहीं अप्लाई कर सकते। अगला क्वेश्चन देखो आपके लिए, ये क्वेश्चन आप करके बताओगे इसका आंसर क्या आएगा। देखो दो क्वेश्चन मैंने आज आपके लिए आपको दिए, एक क्वेश्चन उधर था और एक क्वेश्चन ये है। आप ईमानदारी से अगर कॉन्सेप्ट सीखे हो तो इन दोनों में उन कॉन्सेप्ट को अप्लाई करके देखो और उनका जो आंसर आए वो बताओ। नहीं बता सकते हो आप आंसर तो ईमानदारी के साथ उनका आंसर निकाल लेना, क्योंकि कॉन्सेप्ट तो सिर्फ एक बार सीखा जा सकता है, उसको अप्लाई आप जितनी बार करोगे वही आपकी प्रैक्टिस है। एग्जाम में जो आपके नंबर आते हैं वहीं से आते हैं। आप सिर्फ कॉन्सेप्ट सीख के ही नंबर नहीं कर सकते, आपको कॉन्सेप्ट सीखना है और कॉन्सेप्ट सीखने के साथ साथ सबसे ज्यादा प्रैक्टिस करनी। ये दो काम आपने कर लिए, आप एग्जाम में एक अच्छा परफॉर्म करके आओगे, इतनी गारंटी है। तो आप कॉन्सेप्ट सीख लिया, इस पे प्रैक्टिस करो, आप इन क्वेश्चन पे अप्लाई करो, फिर इन क्वेश्चन से जितने क्वेश्चन आते हैं वो सारे के सारे आपके टिप्स पे होने चाहिए। आगे देखेंगे, आगे क्या है, अपना एक मैथ फाउंडेशन कोर्स है अरिथमेटिक और एडवांस का, जो कि 8 जनवरी से स्टार्ट हो रहा है। फाउंडेशन कोर्स, इसमें जो बेसिक चीजें रहेंगी यानी कि कॉन्सेप्ट क्लैरिटी, क्योंकि जब तक आपका कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होगा तब तक आप मैथ आपकी सही हो ही नहीं सकती। तो मेन फोकस इस बैच का रहने वाला है कॉन्सेप्ट क्लैरिटी पे। कॉन्सेप्ट क्लैरिटी के साथ साथ इसमें क्या होगा, आपको एग्जाम ओरिएंटेड अप्रोच बताए जाएंगे, यानी कि एग्जाम में किस अप्रोच के साथ आपको उतरना चाहिए, कौन सी अप्रोच एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बेस्ट रहने वाली है, वो सारी की सारी चीजें इस बैच में होंगी। प्रैक्टिस सीट आपको मिलेगी लेवल वाइज, यानी कि सबसे पहले टाइप वाइज करेंगे। जैसे सपोज डेट आप परसेंटेज में आए हो, परसेंटेज में कितने टाइप हैं, उन टाइपों में अपनी सीट डिवाइड होगी। उसमें से भी अपने लेवल वाइज रहेंगे, पहले आसान क्वेश्चन, फिर मॉडरेट क्वेश्चन, फिर डिफिकल्टी पे शिफ्ट करेंगे। यानी आपको पता भी नहीं चलेगा कब आपके कॉन्सेप्ट क्लियर हुए, उस कॉन्सेप्ट क्लियर से कब आपकी मैथ इंप्रूव हो गई, कब आप आसान से कठिन क्वेश्चन भी सॉल्व करने लगे। और कंप्लीट क्लास नोट्स जो क्लास में करवाया जाएगा उसको आपको कंप्लीट क्लास नोट्स मिल जाएगा। तो ये रहना, किसी को अगर डाउट है, किसी को अगर कोई भी समस्या है, किसी को मैथ समझ में नहीं आती है या मैथ से कितनी भी प्रॉब्लम आपको मैथ में आ रही है, तो आप इस बैच को ले सकते हो। और जिसकी मैथ सही है उसको इस बैच में आने की कोई जरूरत नहीं है। तो ये बैच अपना डाउनलोड कर लें प्ले स्टोर से रूट ऐप को, वहां पे आपको ये बैच मिल जाएगा। 8 जनवरी से शुरू हो रहा है। आपको और कोई समस्या परेशानी है तो दिए गए नंबर पे आप कॉल कर सकते हैं, यहां से अपनी क्वेरी को पूछ सकते हैं। आगे अपना जैसे कोई ये चाहता है कि किसी के एग्जाम में सिर्फ अरिथमेटिक ही आती है या किसी का अरिथमेटिक वीक है, तो वो अरिथमेटिक के इंडिविजुअल बैच में एनरोल कर सकता है। सेम फैसिलिटी मिलेगी, सेम फीचर मिलेंगे, सेम काम होगा। एडवांस आपका इंडिविजुअल एडवांस में आप आ सकते हो, वहां पे आपको इंडिविजुअल बैच एडवांस का मिल जाएगा। जिसकी एडवांस वीक हो वो एडवांस में आ सकता है। ये भी बैच अपने 8 जनवरी से स्टार्ट हो रहे हैं। इसके लिए भी आपको रूट एप्लीकेशन डाउनलोड करना पड़ेगा। तो रूट एप्लीकेशन को आप डाउनलोड कर लें और इन बैचों में समस्या है तो इन बैचों में आ सकते हैं। आगे अपना एक जो बहुत अच्छा बैच है वो क्या है, अरिथमेटिक एंड एडवांस का। किसी के साथ अगर ये प्रॉब्लम आ रही है कि उन्होंने कहीं ना कहीं से पढ़ रखा है लेकिन उनकी स्पीड नहीं है, उनकी प्रैक्टिस नहीं हो पाई, या उनको पता नहीं चल पा रहा है वो कौन से क्वेश्चन सॉल्व करें, कितने क्वेश्चन सॉल्व करें, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से कौन से क्वेश्चन रिलेवेंट है, कौन से इररिलेवेंट है, तो अपने को कितने क्वेश्चन पढ़ना चाहिए। अगर सबके मन में ये डाउट आ रहा है तो वो बंदा ये मैथ प्रैक्टिस बैच ले सकता है जो कि अरिथमेटिक और एडवांस का होने वाला है। इसमें भी अपना क्या रहेगा, चैप्टर वाइज इसमें प्रैक्टिस करवाई जाएगी, टाइप वाइज और लेवल वाइज इसमें से रहने वाला है। बहुत मजा आएगी इस बैच में।
और फिर इसके फीचर एग्जाम ओरिएंटेड अप्रोच, यानी कि पूरा का पूरा ध्यान इसमें एग्जाम ओरिएंटेड अप्रोच पे रहेगा। आपको एग्जाम में कौन सा अप्रोच के साथ जाना चाहिए। डायरेक्ट आउटपुट जिसमें जरूरत होगी कि इसका आपको डायरेक्ट आउटपुट आना ही चाहिए, तो उसमें से हम डायरेक्ट आउटपुट भी आपको बताएंगे। प्रैक्टिस सीट इसमें भी मिलेगी बिल्कुल लिमिटेड कंटेंट के साथ। लिमिटेड कंटेंट के साथ आपको प्रैक्टिस सीट मिलेगी, बस उतने ही क्वेश्चन आपको सॉल्व करना है और अपने एग्जाम में चला जाना है और बेस्ट परफॉर्म करके आओगे। तो ये सारी की सारी चीजें अपनी रूट एप्लीकेशन पे स्टार्ट हो रही। प्रैक्टिस बैच अपना 6 जनवरी से स्टार्ट हो रहा है, तो जिसको आना है वो आ सकता है और जिसको कोई क्वेरी है वो दिए गए नंबर पे कॉल कर सकता है। तो आज क्लास में हमने क्या जाना, ratio के क्रॉस प्रोडक्ट बेस अपने मेथड। जब कोई नंबर में से, जब कोई ratio में से हम कुछ नंबर जोड़ते हैं, कुछ नंबर घटाते हैं, तो अपने पास नया ratio आता है। इसमें मैंने क्रॉस प्रोडक्ट बताया आपको, बेसिक कॉन्सेप्ट बताया आपको, एक मेथड और बताया। तो आज क्लास आई होप आपको बहुत अच्छी लगी होगी। मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। बाय बाय, जय हिंद।